Hello and welcome to Knowledge Zone channel. आज ट्वेल्थ ऑफ JANUARY के दिन हम डिस्कस करेंगे PIB के इंपॉर्टेंट न्यूज़ को। अगर आपको मेरा लेक्चर पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। अगर आपको इस लेक्चर की Pdf चाहिए तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप वहां से Pdf डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। अगली न्यूज़ है इंडियन नेवी से रिलेटेड। तो यहाँ पर सेकेंड एडिशन जो है largest coastal defence exercise sea vigil 21, तो इसको यहाँ पर हेल्ड किया जाएगा। तो इसकी जो सेकेंड एडिशन है इस biennial pan India coastal defence exercise की, जिसका नाम है सी विजिल 21, उसको 12 से थर्टीन्थ ऑफ JANUARY 2021 के बीच में कंडक्ट किया जाएगा। तो ये एक्सरसाइज जो है इसमें जो इसकी जो इनॉग्रल एडिशन है उसको कंडक्ट किया गया था JANUARY 2019 में, जो कि यहाँ पर कवर कर रही थी इंटायर 7516 किलोमीटर कोस्टल और साथ ही साथ जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है इंडिया की उसको, साथ में यहाँ पर जो 13 कोस्टल स्टेट है और यूनियन टेरिटरीज हैं उसके साथ जो अदर मेरी टाइम स्टेक होल्डर हैं including fishing and coastal community, ये इसको भी यहाँ पर कवर कर रही थी। देखिए ये जो एक्सरसाइज उसको कोऑर्डिनेट किया गया इंडियन नेवी के द्वारा, और ये जो इंटायर कोस्टल सिक्योरिटी सेटअप है इसको रीऑर्गेनाइज किया गया था आफ्टर 26/11 टेरर अटैक जो कि मुंबई में किया गया था, और इसको लॉन्च किया गया था सी रूट के थ्रू। तो इसके बाद इसको रीऑर्गेनाइज किया गया था। अब जान लेते हैं एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के बारे में। देखिए एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन जो है इसको 1982 में United Nation Convention on Law of Sea के अकॉर्डिंग यहाँ पर प्रिस्क्राइब किया गया था। तो यहाँ पर जो एरिया है सी की, उसमें जो भी सोवरेन स्टेट्स होते हैं उनको कुछ स्पेशल राइट्स दिए जाते हैं कि वो सी का यूज कर सके, सी के जो मरीन रिसोर्सेज हैं उनको एक्सप्लॉइट कर सके और उन रिसोर्सेज का इस्तेमाल कर सकें, जिसमें कि energy production from wind and water शामिल होता है। देखिए अगर इंडिया की बात की जाए तो जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है इंडिया का वो है 200 kilometre from border of our country towards ocean. तो इसको कंसीडर किया जाता है एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के तौर पर। तो यहाँ पर इंडिया की जो राइट है वो कर सकता है, वहाँ फिशिंग कर सकता है, माइनिंग कर सकता है, तो इस तरह की चीज़ें परफॉर्म कर सकता है। देखिए ये एक्सरसाइज जो है उसको बिल्डअप किया गया है towards the major theatre level exercise जिसका नाम है ट्रोपेक्स। देखिए ट्रोपेक्स स्टैंड करता है theatre level readiness operational exercise के लिए, जिसमें इंडियन नेवी जिसको कंडक्ट करती है हर 2 साल पे। तो यहाँ पर सी विजिल और ट्रॉपेक्स ये दोनों साथ में आए हैं और इन्होंने जो मेरी टाइम सिक्योरिटी चैलेंजेस है तो वहां पर जो इंटायर स्पेक्ट्रम है इसको कवर किया है, जिसमें कि transition from peace to conflict include है। तो यहाँ पर जो एसेट है Indian navy, coastal guard, coast guard, custom और जो अदर मरीन एजेंसी है वो भी पार्टिसिपेट कर रही है सी विजिल के अंदर। तो यहाँ पर जो कंडक्ट है इसका उसको फैसिलिटेट किया गया है ministry of defence, home affairs, shipping, petroleum, natural gas, fisheries, custom स्टेट गवर्नमेंट और जो अदर एजेंसीज है सेंटर और स्टेट की, उनके द्वारा मिलकर। फर्दर यहाँ पर जो स्मॉल स्केल एक्सरसाइजेज हैं उसको कंडक्ट किया जाता है कोस्टल स्टेट्स में regularly, including combined exercise amongst adjoining state. और जो कंडक्ट है सिक्योरिटी एक्सरसाइज का नेशनल लेवल के ऊपर, उसका एम है कि जो लार्जर पर्पस है उसको सर्व किया जाए। फर्दर ये अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है एपेक्स लेवल पर, ताकि जो प्रिपेयर्डनेस है in the domain of maritime security और कोस्टल डिफेंस उसको असेस किया जा सके। तो जो एक्सरसाइज है सी विजिल 21 वो एक रियलिस्टिक असेसमेंट प्रोवाइड करता है कि हमारी क्या स्ट्रेंथ और वीकनेसेस है और फर्दर हम किस तरह से मेरीटाइम और नेशनल सिक्योरिटी को स्ट्रेंथन कर सकते हैं। अगली न्यूज़ है single window clearance portal of ministry of coal के बारे में। तो यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ कोल ने लॉन्च किया है सिंगल विंडो क्लियरेंस पोर्टल को, जो कि एक यूनिफाइड प्लेटफॉर्म है। तो इसके थ्रू अगर कोई भी पर्सन इंडिया के अंदर कोल माइन को स्टार्ट करना चाहता है तो अगर उसको परमिशन चाहिए तो उसको जो क्लियरेंस है और जो अप्रूवल चाहिए इस बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए वो इनके द्वारा मिल जाएगा। तो यहाँ पर union minister of home and affairs Shri Amit Shah ji ने इस पोर्टल को लॉन्च किया, जो union minister of coal and mines है श्री प्रहलाद जोशी जी, इनके प्रेजेंस में। तो ये फर्स्ट एवर ऐसा हुआ कि जो कॉमर्शियल कोल माइन ऑक्शन है उसकी यहाँ पर बीडिंग के थ्रू यहाँ पर सक्सेसफुली इसको एग्जीक्यूट किया गया। देखिए ये जो कोल माइन के लिए जो सिंगल विंडो क्लियरेंस दिया गया है उससे कह रहे हैं अमित शाह जी की ये एक तरह से जो टारगेट है हमारा 5 ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी का, तो वहाँ तक हम इसको पहुँच करके इसको अचीव कर सकते हैं। देखिए उन्होंने कहा कि जो बॉटल नेक्स हैं उसको हमारी गवर्नमेंट ने यहाँ पर रिमूव किया है कोल सेक्टर के अंदर और ट्रांसपेरेंसी लेके आए हैं यहाँ पर। देखिए क्योंकि यहाँ पर बीडिंग की गई है और बिल्कुल की ही यहाँ पर जो ट्रांसपेरेंसी है वो मेंटेन है। यहाँ पर जो भी अच्छी बिड करेगा उसको यहाँ पर, उम, परमिशन मिल जाएगी कि वो अपना बिजनेस यहाँ पर स्टार्ट कर सकता है। तो काफ़ी ट्रा-, ट्रांसपेरेंसी होगी इसके थ्रू। देखिए यहाँ पर 19 सक्सेसफुल बीडर थे जिनको अलॉट किया गया माइंस करने के लिए यहाँ फैसिलिटी, और ये कंट्री की पहली कॉमर्शियल कोल माइनिंग ऑक्शन थी जिसके अंदर जो भी स्टेट्स हैं उनको लगभग कहा जा रहा है कि जो रेवेन्यू होगा वो 6500 करोड़ का होगा साल में, और यहाँ पर इससे ज़्यादा जो जॉब्स हैं वो प्रोवाइड किए जाएँगे। यहाँ पर 70,000 जॉब जो है इसके थ्रू प्रोवाइड होगी, क्योंकि बीडिंग हुई है तो जो भी इ-, इस बीडिंग को जीतेगा इस ऑक्शन के थ्रू वो माइनिंग के लिए लोगों को यहाँ पर फैसिलिटेट करेगा, जॉब फैसिलिटेट करेगा, तो यहाँ से जॉब भी यहाँ पर क्रिएट होगी। तो यूनियन मिनिस्टर श्री जोशी जी ने अनाउंस किया कि जो नेक्स्ट रेंज है इस कॉमर्शियल माइन ऑक्शन की उसको जनवरी 2021 में लॉन्च किया जाएगा। उन्होंने कहा कि हमने जो कोल है उसको रिफॉर्म किया है और जो कोल है वो ट्रांसफॉर्म करेगा नेशन को। तो ये अच्छा, अच्छी लाइन है, अगर आप लिखना चाहें तो इसको लिख सकते हैं।
तो यहाँ पर जोशी जी ने कहा कि कोल सेक्टर जो है उसमें मैसिव ट्रांसफॉर्मेशन देखा गया है अंडर डायनेमिक और decisive leadership of PM Narendra Modi ji. तो यहाँ पर जो सिंगल विंडो क्लियरेंस पोर्टल है वो एक तरह से जो गवर्नमेंट की डिटर्मिनेशन थी कि हम मिनिमम गवर्नमेंट और मैक्सिमम गवर्नेंस लेके आएंगे, तो उसको एक तरह से ये सच कर रहा है, ऐसा उन्होंने कहा। इसके अलावा उन्होंने कहा कि ये एक माइलस्टोन है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस का इंडियन कोल सेक्टर के अंदर। फर्दर यहाँ पर प्रेजेंटली 19 मेजर अप्रूवल या क्लियरेंस की ज़रूरत पड़ती थी पहले अगर किसी को भी कोल माइन स्टार्ट करना है कंट्री के अंदर, लेकिन अभी जो ये सिंगल विंडो वो आ गया है पोर्टल के थ्रू, यहाँ पर जो ग्रांट है वो काफ़ी इजी वे में प्रोवाइड हो जाएगी। तो पहले जैसे कि अप्रूवल जो थी वहाँ पर मिनिस्ट माइनिंग प्लान और माइन क्लोजर प्लान के through, grant of minimum lease, environment and forest clearance, wild life clearance, तो ये सब अलग-अलग विंडो पे जा करके क्लियरेंस लेनी होती थी। लेकिन इस पोर्टल के थ्रू अब ये सारी चीज़ें समाप्त हो जाएंगी और जो ग्रांट है वो ईजिली मिल जाएगा। देखिए ये जो अप्रूवल होते थे उसको या तो सेंट्रल या फिर स्टेट गवर्नमेंट के थ्रू मिलता था, तो ये जो यूनिफाइड प्लेटफॉर्म है इसके थ्रू काफ़ी ईजी हो जाएगा कोल माइन के अंदर ग्रांट लेना और क्लियरेंस को लेना। तो सिंगल विंडो जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है किसी भी नए बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए। तो यहाँ पर माइनिंग के लिए भी काफ़ी बेनिफिट होगा इससे। देखिए यहाँ पर कोल मिनिस्ट्री ने एग्जीक्यूट किया है agreement with 19 successful bidder of India, यानी कि जिन्होंने भी ऑक्शन में जीता, तो 19 लोगों ने यहाँ पर इस बिड को जीता, तो उनके साथ भी यहाँ पर एग्रीमेंट की गई है, जो कि इंडिया की first ever commercial mining auction थी, जिसमें कि Vedanta limited, Adani enterprise limited, Jindal power limited, Hindalco industry limited और अदर जो भी सक्सेसफुल बिडर थे वो शामिल रहे हैं। तो इन सब के साथ गवर्नमेंट ने एग्रीमेंट की है। तो यहाँ पर जो सक्सेस है इंडिया के पहले कमर्शियल माइनिंग ऑक्शन की, वो एक तरह से जो आत्मनिर्भर भारत का जो गोल था उसको अचीव करने में काफ़ी मदद करेगा और जो इंडिया की कोल इंपोर्ट है उसको भी रिड्यूस करेगा। यानी कि अब हम कोल की जो डिपेंडेंसी होती थी बा-, कि बाहर से हमें एक्सपोर्ट करना पड़ता था, सॉरी बाहर से हमें इंपोर्ट करना पड़ता था, वो अब लगभग 20% तक कम हो जाएगा। फर्दर यहाँ पर इसके थ्रू जो भी स्टेट्स होंगे वो कहा जा रहा है कि रेवेन्यू उनको काफ़ी आएगा और जो अमाउंट है रेवेन्यू की वो यहाँ बताया जा रहा है कि six thousand six hundred fifty six crore annually अब इनको इस 19 माइंस के थ्रू यहाँ पर मिलेगा। तो देखिए यहाँ पर जो कंपटीशन है वो काफ़ी फियर्स है इस ऑक्शन के दौरान। तो जो हाईएस्ट प्रीमियम रहा वो रहा 66.75% और जो एवरेज प्रीमियम है वो 27% रहा। तो ये माइन जो है ये पांच कंट्री, पांच स्टेट्स के अंदर हैं, जिनमें मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड, महाराष्ट्र शामिल हैं। ऑल्सो यहाँ पर कंसोलिडेटेड पीक रेटेड कैपेसिटी यानी कि PRC of 51 million tons per एनम है। तो इसके थ्रू यहाँ पर देखिए जो गवर्नमेंट है वो यहाँ पर एक तरह के स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स लेके आ रही है माइनिंग सेक्टर में, और इसके थ्रू एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा, प्रोडक्शन जो होगा मिनरल्स का वो बढ़ेगा, जिससे सेल्फ रिलायंस आएगा। और फर्दर उन्होंने कहा कि ये जो अपकमिंग रिफॉर्म्स हैं वो जो माइनिंग सेक्टर के अंदर इंडिया की जो पोटेंशियल है उसको भी एक्सप्लोर करेगा, तो काफ़ी बेनिफिट होने वाला है इससे। अगली न्यूज़ है eco friendly non toxic wall paint के बारे में। तो यहाँ पर union minister for road transport and highway and MSME Shri Nitin Gadkari ji ने लॉन्च किया इनोवेटिव न्यू पेंट, जिसको डेवलप किया है Khadi and village industry commission के द्वारा। तो यहाँ पर ट्वेल्थ ऑफ जनवरी के दिन इसको यहाँ पर इन्होंने लॉन्च किया है। देखिए ये जो पेंट है वो eco friendly non toxic paint है, जिसको कि खादी प्राकृतिक प्लांट सॉरी खादी प्राकृतिक पेंट कहा गया है, जो कि अपनी तरह की पहली प्रोडक्ट है जो कि anti fungal anti bacterial property रखती है। देखिए इसको बनाया गया है काउ डंग के थ्रू, जो कि इसका मेन इंग्रेडिएंट है। तो ये पेंट जो होगा वो काफ़ी कॉस्ट इफेक्टिव और ऑर्डरलेस होगा, और इसको बिस के द्वारा सर्टिफाई किया गया है। बिस यानी कि ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स के द्वारा। देखिए खादी प्राकृतिक पेंट जो है वो दो फॉर्म में अवेलेबल होगा, पहली डिस्टेम्पर पेंट और दूसरी प्लास्टिक इमल्जन पेंट के फॉर्म में। तो यहाँ पर जो प्रोडक्शन होगा इसका वो अलाइन है ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर Narendra Modi ji के विजन से कि किस तरह से जो फार्मर है उनकी इनकम को बढ़ाया जाए। तो यहाँ पर काउ डंग का यूज़ करके इस तरह के पेंट को बनाया जा रहा है ताकि जो फार्मर है उनको एक तरह से स्ट्रेंथन किया जा सके और उनकी इनकम को बढ़ाया जा सके। देखिए इस प्रोजेक्ट को कॉन्सेप्चुलाइज किया गया है जो केवीआईसी के चेयरमैन है उनके द्वारा, और यहाँ पर लेटर इसको डेवलप किया गया है Kumarappa national handmade paper institute Jaipur के द्वारा, जो कि केवीआईसी की एक यूनिट है। देखिए ये पेंट जो है वो हेवी मेटल्स जो होते हैं like lead, mercury, chromium, arsenic, cadmium, तो इस तरह के मेटल से फ्री है, जिसके वजह से ये क्या होगा कि जो लोकल मैन्युफैक्चरिंग है उसको बूस्ट करेगी और सस्टेनेबल लोकल एम्प्लॉयमेंट को जनरेट करेगी थ्रू टेक्नोलॉजी ट्रांसफर। तो यहाँ पर जो टेक्नोलॉजी है वो एक तरह से जो कंजम्पशन है काउ डंग की as a raw material for eco friendly product उसको इंक्रीज करेगा और एडिशनल रेवेन्यू जनरेट करेगा फार्मर्स के लिए और जो गौशाला है उसके लिए। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि जो एडिशनल इनकम है वो रुपीज थर्टी थाउजेंड होगी per annum per animal to farmer और गौशाला, तो ऐसा एस्टिमेट किया गया है।
फर्दर जो यूटिलाइजेशन है काउ डंग का, वो हमारे इन्वायरमेंट को क्लीन करेगा और जो क्लॉगिंग है ड्रेन्स की उसको भी प्रिवेंट करेगा। देखिए खादी प्राकृतिक डिस्टेम्पर और इमल्शन पेंट को टेस्ट किया गया है जो हमारे कंट्री के तीन रेप्यूटेड नेशनल लेबोरेटरी हैं उनके द्वारा, जिसमें कि national test home Mumbai, Shri Ram institute for industrial research New Delhi, national test house Ghaziabad, Khadi Prakritik emulsion paint. तो इन चारों, इन तीनों के द्वारा यहाँ पर इसको टेस्ट किया गया है। फर्दर जो खादी प्राकृतिक इमल्शन पेंट है वो बीस one five four eight nine is to two thousand thirteen standard को मीट करता है, जबकि जो खादी प्राकृतिक डिस्टेम्पर पेंट है, यानी कि दो प्रकार के पेंट थे जिसमें खादी प्राकृतिक इमल्शन पेंट और दूसरा खादी प्राकृतिक डिस्टेम्पर पेंट, तो ये बीस four twenty eight is to two thousand thirteen standard को यहाँ पर मीट करता है। अगली न्यूज़ है अटल टिंकरिंग लैब के बारे में। तो यहाँ पर एक ऑनलाइन इवेंट किया गया जिसके अंडर यहाँ पर अटल इनोवेशन मिशन, नीति आयोग और Indian space research organisation ISRO, इन्होंने और यहाँ पर अनाउंस किया कि इसरो जो है वो यहाँ पर एडॉप्ट करेगी 100 अटल टिंकरिंग लैब को अक्रॉस द कंट्री, और जो स्टेम है यानी कि scientific science technology engineering and mathematics, इसके फील्ड में एजुकेशन को प्रमोट करेगी। फर्दर स्पेस एजुकेशन और स्पेस टेक्नोलॉजी रिलेटेड इनोवेशन जो है स्कूल स्टूडेंट्स के लिए वो इनको प्रमोट करेगी। तो यहाँ पर ये जो भी यंग बडिंग स्पेस रिसर्चर और एस्ट्रोनॉट हैं उनके लिए एक तरह से अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की गई ताकि वो जो बेस्ट माइंड है हमारे कंट्री के उनसे यहाँ पर सीख सकें और एक लिविंग इंस्पिरेशन बन सके अपने स्कूल, फैमिली और लोकल कम्युनिटी के लिए। फर्दर यहाँ पर साइंटिस्ट और इंजीनियरिंग जो इंजीनियर्स हैं जो इसरो सेंटर से बिलोंग करते थे वो यहाँ पर एक क्लोज कोऑर्डिनेशन में होंगे with capacity building programme office ISRO headquarter, ताकि यहाँ पर एक्टिवली मेंटर किया सके जो भी किड्स हैं एज वेल एज जो टीचर्स हैं उनसे भी इंटरैक्ट किया जा सके इन एटीएल यानी कि अटल टिंकरिंग लैब्स में, ताकि जो एक्सपेरिमेंट है और जो भी आइडियाज हैं उनको यहाँ पर इनकरेज किया सके और लोगों को यहाँ पर स्पेस एक्टिविटी के लिए इनकरेज किया जा सके। फर्दर जो अटल टिंकरिंग लैब है वो एक तरह से मेकर स्पेस प्रोवाइड करेगा जहाँ यंग माइंड जो है वो अपने आइडियाज को शेप कर सकेंगे और खुद से वो यहाँ पर अपने इनोवेशन स्किल्स को भी यहाँ पर रिशेप कर सकेंगे। तो यहाँ पर अटल इनोवेशन मिशन और नीति आयोग ने लगभग 7000 अटल टिंकरिंग लैब को कंट्री में अभी तक इस्टेब्लिश किया है ताकि यहाँ पर जो भी एंटरप्रेन्योरशिप और इनोवेशन है उसको फॉस्टर किया जा सके। साथ ही साथ यहाँ पर 3 मिलियन प्लस स्टूडेंट जो कि ग्रेड 6 से ग्रेड 8 के बीच में है वो यहाँ पर उनको इनेबल किया गया है प्रॉब्लम सॉल्विंग, टिंकरिंग और इनोवेटिव माइंडसेट के तौर पर।
देखिए, इस कोलेबोरेशन के थ्रू इसरो जो इसरो जो है, वो यहाँ पर कोचिंग करेगा और मेंटरिंग करेगा जो भी स्टूडेंट्स हैं, उनको एडवांस कटिंग एज टेक्नोलॉजी जो ट्वेंटी फ़र्स्ट सेंचुरी की है उसके थ्रू। तो यहाँ पर जो भी स्पेस रिलेटेड चीज़ें होंगी, उनको यहाँ पर मेंटर किया जाएगा इसरो के द्वारा। तो यहाँ पर जो स्टूडेंट्स है, वो ना सिर्फ़ जो थियोरेटिकल नॉलेज है उसको गेन करेंगे, बल्कि जो प्रैक्टिकल और एप्लीकेशन बेस्ड नॉलेज है स्टेम की और स्पेस एजुकेशन की तो उसको यहाँ पर उससे रिलेटेड जो भी कॉन्सेप्ट होंगे, उसको सीख सकेंगे। जैसे कि electronics, physics, optics, space technology, material science और इस तरह की जो भी चीज़ें हैं, उसको सीखने का मौका मिलेगा। तो यहाँ पर जो कोलैबोरेशन है इसरो के साथ, वो एक तरह से एक नया आयाम जो प्रोवाइड करेगा और अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करेगा जो भी अटल टिंकरिंग लैब है उसके थ्रू जो भी यंग स्कूल स्टूडेंट है, ताकि वो स्पेस टेक्नोलॉजी को लर्न कर सकें और इनोवेट कर सके कंट्री को। फर्दर यहाँ पर अटल इनोवेशन मिशन जो है उसको अर्लियर कोलैबोरेट किया गया था इसरो के साथ फॉर आत्मनिर्भर भारत अराइज एनिक इनिशिएटिव के along with four other ministries, ताकि यहाँ पर जो अप्लाइड रिसर्च एंड इनोवेशन है उसको स्पर किया जा सके इंडियन एमएसएमई और स्टार्टअप्स के अंदर। अगली न्यूज़ है ministry of housing and urban affairs के बारे में। तो यहाँ पर कोविड 19 से रिलेटेड जो कंप्लेन थी वो कहा जा रहा है कि ओवर 1.5 लाख रही, जिसको कि स्वच्छता ऐप के ऊपर रिजोल्व कर लिया गया है। फर्दर यहाँ पर जो ऐप है इसको रीलॉन्च किया गया with nine additional categories specific to COVID 19। इसके अलावा 12 करोड़ पीपल पीपल जो है उन्होंने यहाँ पर स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के अंदर पार्टिसिपेट किया। फर्दर सफाई मित्रा सुरक्षा चैलेंज जिसको कि लॉन्च किया गया था, ताकि जो भी हजार्डस क्लीनिंग ऑफ सीवर्स और सेप्टिक टैंक्स हैं उनको यहाँ पर प्रिवेंट किया जा सके और मैकेनाइज्ड क्लीनिंग को प्रमोट किया जा सके, जो कि 244 सिटीज़ के अंदर जारी है। Command centres in 50 plus smart cities जिनको ट्रांसफॉर्म किया गया कोविड 19 वॉर रूम के तौर पर। मॉडल कोविड वॉर रूम जो है इसको डेवलप किया गया है बेंगलुरु बेंगलुरु स्मार्ट सिटी के अंदर 24 आवर के भीतर। इसके अलावा इंटीग्रेटेड डैशबोर्ड को डेवलप किया गया है स्मार्ट सिटी के अंदर, ताकि जो भी कोविड 19 हॉटस्पॉट है उसको मॉनिटर किया जा सके। Medical infrastructure, tracking movement of goods and services, managing lockdown, telemedicine और काउंसलिंग की जा सके इन्फेक्टेड पेशेंट की इसके थ्रू। फिर यहाँ पर वेब बेस्ड या मोबाइल बेस्ड एप्लीकेशन को डेवलप किया गया है कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग के लिए, जहाँ पर ट्रैकिंग और मॉनिटरिंग की जाएगी जो भी इन्फेक्टेड पर्सन होंगे स्मार्ट सिटी के अंदर उनको। इसके अलावा यहाँ पर ट्वेंटी थाउजेंड हाउसेज जो हैं उनको अंडर पीएम अंत्योदय योजना अर्बन के अंदर यहाँ पर यूज़ किया गया है एज कोविड फैसिलिटी के तौर पे। 69 लाख वाटर टैप कनेक्शन दिए गए, जिसमें से यहाँ पर इसके अलावा 59 लाख सीवर कनेक्शन प्रोवाइड किए गए अमृत सिटी के अंदर। Online building permission system operational की गई 2000 से ज़्यादा टाउन्स के अंदर, जहाँ पर कंस्ट्रक्शन परमिट को फैसिलिटेट किया जाएगा, यानी कि इसको ऑनलाइन इशू किया जाएगा कंस्ट्रक्शन परमिट को यहाँ पे। Further high jump in India यहाँ पर देखा गया, जो भी World Bank doing business report है उसके अंदर जो इंडिया की जो जंप रही वो काफ़ी हाई रही। यहाँ पर 27 रैंक रहा है इंडिया का 2020 के अंदर। इसके अलावा यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो इंडिया की रैंक रही ईज ऑफ डूइंग बिजनेस है वो काफ़ी हाई जंप इंडिया ने की। यहाँ पर 27 रैंक इंडिया की शो की गई जो World Bank doing business report आई है उसके अंदर। फर्दर यहाँ पर लखनऊ बेस्ड, लखनऊ को यहाँ पर अर्बन लोकल बॉडीज के अंदर नाइन्थ सिटी कहा गया है कंट्री के अंदर में, जिन्होंने यहाँ पर म्युनिसिपल बॉन्ड को रेस किया है। Further e Sampada new web portal and mobile app को लॉन्च किया गया गुड गवर्नेंस डे के अवसर पे, ताकि यहाँ पर जो प्रोसेस है यूनिफॉर्मिटी इन सिस्टम उसको सिंप्लीफाई किया जा सके और जो भी अलॉटमेंट है और जो बेनिफिट है वन लाख गवर्नमेंट एकोमोडेशन का 28 सिटी के अंदर उसको फैसिलिटेट किया जा सके। ई धरती जियो पोर्टल को भी लॉन्च किया गया ताकि जो ईज ऑफ लिविंग है उसको यहाँ पर लॉन्च किया, इसको यहाँ पर एक तरह से इंश्योर किया सके और ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी लेके आया जा सके। इसके अलावा मास्टर प्लान तैयार किया गया जहाँ पर सस्टेनेबल, लिवेबल और वाइब्रेंट दिल्ली को क्रिएट करने की बात कही गई। देखिए, अमृत मिशन के बारे में बात करें तो अमृत मिशन जो है वो पब्लिक की जो हेल्थ है और हाइजीन है इसको इम्प्रूव करे किया इसने ड्यूरिंग कोविड नाइन्टीन। तो यहाँ पर around 15 lakh water tap connection provide किए गए और more than 9 lakh sewer connection provide किए गए लॉकडाउन के दौरान। इसी तरह पीएम स्वनिधि जो कि एक यूनिक स्कीम है अर्बन स्ट्रीट वेंडर के लिए, जिसको कि लॉन्च किया गया था जून 2020 में, ताकि यहाँ पर collateral free working loan provide किया जा सके स्ट्रीट वेंडर को, ताकि वो अपनी लाइवलीहुड को फिर से रिज्यूम कर सकें, जो कि काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट हुई थी कोविड नाइन्टीन के लॉकडाउन के समय। तो ये स्कीम जो है वो यहाँ पर ओवर 50 लाख स्ट्रीट वेंडर्स को बेनिफिट करेगा और उनको इंसेंटिव प्रोवाइड करेगा in form of interest subsidy of 7% per annum, जो कि रेगुलर पेमेंट ऑफ लोन और कैशबैक अप टू यहाँ पर 12,000 पर एनम होंगे अंडर प्रिस्क्राइब्ड डिजिटल ट्रांजैक्शन। इसके अलावा यहाँ पर टाइमली और अर्ली रीपेमेंट होगी, जहाँ पर वेंडर्स जो होंगे वो एलिजिबल होंगे लोन के लिए up to 20,000 during second cycle और 50,000 ड्यूरिंग थर्ड साइकिल। फर्दर यहाँ पर एंड टू एंड सोल्यूशन को प्रोवाइड किया जाएगा थ्रू एन आईटी प्लेटफॉर्म जिसको डेवलप किया गया है in collaboration with small industry development bank of India के द्वारा। फिर यहाँ पर एस बी एम 2.0 जो कि एक्टिवली कंसीडर किया गया है जिसको स्वच्छता के लिए, जो कि कहा गया कि एक वे ऑफ लाइफ है। तो जो फोकस है ओवर नेक्स्ट फाइव ईयर वो इंश्योर करेगा कि जितनी भी सिटीज़ हैं अर्बन इंडिया के, उसको सर्टिफाइड किया जा, जा सके ओडीएफ प्लस से और रेट किया जा सके at least three star garbage free. और जो भी सिटीज़ हैं लेस देन जिसकी पॉपुलेशन वन लाख है उनको सर्टिफाई किया जाए ओडीएफ एफ प्लस प्लस से, यानी कि ये एक तरह से यहाँ पर इस तरह के सिटी को सर्टिफाई किया जा रहा है। तो यहाँ पर एडिशनल जो फिफ्टी परसेंट सिटीज़ हैं जिसकी पॉपुलेशन वन लाख से कम है उनको यहाँ पर वाटर प्लस सर्टिफिकेशन दिया जाएगा, जो उनकी ट्रिमेंडस अचीवमेंट रही है ड्यूरिंग सिक्स ईयर। तो ये मिशन इसके लिए यहाँ पर एक तरह से उनको सर्टिफाई करेगा। देखिए आप देख लेते हैं स्वच्छ सर्वेक्षण के बारे में जान लेते हैं। देखिए यहाँ पर सो फार अभी तक फाइव एडिशन हो चुके हैं स्वच्छ सर्वेक्षण के जिसको कंडक्ट किया गया है। तो इसकी जो फर्स्ट एडिशन थी, इससे जो सर्वे किया गया है उसको पायलट बेसिस पे 73 सिटीज़ के अंदर लॉन्च किया गया था और इसकी जो फिफ्थ एडिशन है उसको 2020 में लॉन्च किया गया। स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 जो है उसको लॉन्च किया गया है विथ ऑन फील्ड असेसमेंट जो कंडक्ट किया गया जाएगा मार्च 2021 में। तो यहाँ पर सिटीजन इंगेजमेंट जो है वो एक मेजर कंपोनेंट होगी इस स्वच्छ सर्वेक्षण की, जिसमें पार्टिसिपेशन जो होगी वो होगी इंक्रीजिंग ईयर ऑन ईयर। अब जान लेते हैं सफाई मित्रा सुरक्षा चैलेंज के बारे में। देखिए यहाँ पर स्वच्छ भारत मिशन अर्बन इसको ये उसने यहाँ पे लॉन्च किया है सफाई मित्र सुरक्षा चैलेंज को, जिसकी ऑब्जेक्टिव है कि जो भी हजार्डस क्लीनिंग है सीवर की और सेप्टिक टैंक्स की उसको यहाँ पर प्रिवेंट किया जा सके और प्रमोट किया जा सके मैकेनाइज्ड क्लीनिंग को। यानी कि काफ़ी खतरा होता है जो भी इस तरह की क्लीनिंग की जाती है, तो मैकेनाइज्ड वे में यहाँ पर क्लीनिंग की जाए, ऐसा यहाँ पर कहा गया है। तो ये चैलेंज जो है प्रेजेंटली दो सौ चौवालीस सिटी के अंदर लिया गया है। देखिए यहाँ पर जो एक्चुअल ऑन ग्राउंड असेसमेंट है इस पार्टिसिपेटिंग सिटीज़ की, उसको कंडक्ट किया जाएगा मई 2021 में एक इंडिपेंडेंट एजेंसी के द्वारा, और इसका रिजल्ट जो है वो 2021 के अगस्त महीने में डिक्लेयर किया जाएगा। देखिए अब जान लेते हैं इंटीग्रेशन और mainstreaming of sanitation workers and formal informal waste picker के बारे में। देखिए ये मिशन जो है यहाँ पर इंटीग्रेट किया जाएगा ओवर 84,000 इनफॉर्मल वेस्ट पिकर को इनटू मेन स्ट्रीम और 5.5 लाख सैनिटेशन वर्कर को भी यहाँ पर लिंक किया जाएगा वेरियस वेलफेयर स्कीम से। तो यहाँ पर स्वच्छ मंच के बारे में जान लेते हैं, जो कि एक ऑनलाइन सिटीजन इंगेजमेंट पोर्टल है, ताकि जो भी स्टेक होल्डर्स हैं उनको और वॉलंटियर जो हैं उनको, तो इन सबको यहाँ पर स्वच्छता ऑफ their cities के अंदर यहाँ पर इंगेज किया जाएगा। तो यहाँ पर जो कहा जा रहा है कि जो रिकॉर्ड पार्टिसिपेशन रहा वो रहा ओवर सेवन करोड़ सिटीजन का। तो यहाँ पर जो एस बी एम यू है यानी कि इसके अंदर 140 प्लस सेलिब्रिटी एम्बेसडर रहे जिन्होंने यहाँ पर क्लीन इंडिया या कॉज को यहाँ पर बताया। देखिए यहाँ पर जो स्टोरी है मालासुर, जो कि डिमोन है डिफिका की, जो कि first of the public awareness campaign थी, जिसको इशू किया गया था फीकल स्लज मैनेजमेंट और सुरक्षा नहीं तो सफाई नहीं के द्वारा। तो यहाँ पर इसको, यहाँ पर इसका कैंपेन के अंदर इसको इंक्लूड किया गया है। अब जान लेते हैं day national urban livelihood mission के बारे में। देखिए दीनदयाल अंत्योदय योजना यानी कि नेशनल अर्बन लाइवलीहुड मिशन, ये वर्क करता है टुवर्ड्स एलिविएटिंग अर्बन पॉवर्टी। तो इसके लिए यहाँ पर स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी इंस्टीट्यूशन की बिल्डिंग की जाएगी, उसके अलावा उनको स्किल ट्रेनिंग दी जाएगी और अफोर्डेबल क्रेडिट दी जाएगी सेल्फ सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के लिए, और सपोर्ट दी जाएगी स्ट्रीट वेंडर को और जो भी होमलेस पर्सन है उनको। तो इस मिशन के अंदर जो भी अर्बन पुअर हैं उनको एक तरह से सस्टेनेबल लाइवलीहुड प्रोवाइड की जाएगी। अब जान लेते हैं Atal mission for rejuvenation and urban transformation यानी अमृत के बारे में। यहाँ पर more than 93 lakh water tap connection और 59 लाख सीवर कनेक्शन को प्रोवाइड किया गया अंडर द मिशन। और यहाँ पर 2023 तक जो अमृत है वो एबल हो जाएगा कि वो टारगेट कर लेगा 1.39 करोड़ वाटर टैप कनेक्शन को और 1.45 करोड़ सीवर कनेक्शन को। Around 15 lakh water tap connection और 9 लाख सीवर कनेक्शन को प्रोवाइड किया गया है अंडर दिस मिशन लॉकडाउन के दौरान। तो ये मिशन जो है वो इंश्योर करेगा development of more than 1755 green spaces और पार्क को, और यहाँ पर 5400 एकड़ ऑफ ग्रीन स्पेसेस को यहाँ पर थ्रू पार्क्स 2023 तक यहाँ पर इंश्योर किया जाएगा। इसके अलावा इन्वायरमेंट और वाटर कंजर्वेशन भी इसके थ्रू किया जाएगा, इसमें भी काफ़ी इससे हेल्प मिलेगा। तो ये थी आज की सारी news. Thank you, thank you very much for listening.